Hello everyone and welcome to MENTOR PLUS. आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगा NEET UG 2021 के Counseling प्रोसेस के बारे में। इस वीडियो में अगर आप इसको एंड तक देखते हैं तो आपको NEET UG 2021 के state counselling, all India counselling process और जितने भी Counseling प्रोसेस आपके लिए रिलेवेंट होंगे उस सारे Counseling प्रोसेस का आपको आइडिया मिल जाएगा, जिसमें ऑल India 15% का Counseling प्रोसेस, राउंड 1, राउंड 2 और उसमें जो Deemed UNIVERSITY होते हैं, सेंट्रल यूनिवर्सिटी, उसके मॉपअप राउंड कैसे आपको बेनिफिट मिलेगा अगर आपको स्टेट Counseling में गवर्नमेंट के लिए सीटें लेना है और स्टेट Counseling में राउंड 1, राउंड 2 और मॉपअप राउंड भी होती हैं, उसके बाद स्ट्रे वैकेंसी भी होती हैं, कितने तरह के सीट होते हैं उसके बारे में डिस्कशन करूंगा और उसके लिए flow chart है, paid Counseling के लिए बात करेंगे, E-BOOKS हैं जो डिस्क्रिप्शन में उसके लिए बात करूंगा और Step by Step Counseling प्रोसीजर में क्या-क्या Step by Step प्रोसीजर होता है, क्या इंपॉर्टेंट factors होते हैं जो आपको माइंड में रखने होंगे अगर आपका स्कोर ऐसा है कि जस्ट कट ऑफ के आसपास है, और क्या स्कोप अवेलेबल है Admission के लिए, कितने तरह के कोर्स, कोर्सेज हैं और उस कोर्सेज का Counseling किस तरह से करना चाहिए, इसको एक हाई लेवल आइडिया आपको मिलेगी। आ, ये flow chart है जिस पे ऊपर डिपेंड करेगा आपका ऑल India का Counseling एंड ये स्टेट लेवल Counseling का flow chart है। ठीक है, तो अगर आप वीडियो में आपने पहली बार ये वीडियो देखा है तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इसमें आप देखेंगे कि पिछले कुछ वीडियोज़ बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियोज़ हैं और अच्छे खासे व्यू गए हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट आपके लिए इन्फॉर्मेशन अपडेट्स रहती है सारे। अभी Counseling स्टार्ट हो चुकी है, पौंडीचेरी स्टेट ने अपना स्टेट का रजिस्ट्रेशन स्टार्ट कर दिया और इसी तरह से स्टेट का रजिस्ट्रेशन स्टार्ट होते रहेगा। ऑल India का Counseling में भी थोड़ा डिले होगा क्योंकि जो रिजर्वेशन का पॉलिसी है वो सुप्रीम कोर्ट में उसका आ, केस पेंडिंग है, उस वजह से आपका पीजी का भी Counseling प्रोसेस डिले हो रहा है। आप अगर paid Counseling अवेल करना चाहते हैं तो नीचे दिए गए नंबर पे आप कॉल कर सकते हैं 9319027483 और अगर आपको कोई इंक्वायरी है तो इसी नंबर पे आप WhatsApp मैसेज कर सकते हैं। paid Counseling के अंतर्गत आपको जितने भी अपडेट्स नोटिफिकेशन वो भेजे जाएंगे, रियल टाइम Counseling इन्फॉर्मेशन और अपडेट दी जाएगी, प्रीवियस ईयर की कट ऑफ जिससे आपको पता चले और कॉन्फिडेंस रहे। हमें तो पता चल रहता ही है कि आपको क्या कॉलेज मिलने वाले हैं और अ, क्या मिलने वाला नहीं है। राउंड वाइज स्ट्रेटजी आपसे डिस्कस कर दी की जाएगी, कैसे प्रोसीड किया जाता है, कॉलेज लेवल के एनालिसिस और कंपेरिजन, दो तरह के कॉलेजेज में अगर ओपन स्टेट के लिए जाते हैं तो कैसे ओपन स्टेट को बैलेंस किया जाता है, कुछ स्टेट में सिक्योरिटी डिपॉजिट रहती है, कंप्लीट चॉइस फिलिंग उसमें दी जाती है सारे ओपन स्टेट Counseling प्रोसेस के लिए। MBBS, BDS और आयुष कोर्सेज जितने भी कोर्सेज हैं सारे कोर्सेज का Counseling प्रोवाइड किया जाता है। फ़ी स्ट्रक्चर और आप अगर किसी तरह की क्वेरी आपके पास है तो आप WhatsApp से, वीडियो कॉल से, ऑडियो कॉल से आप पूछ सकते हैं जैसा कन्वीनियंट है, और डिटेल्स आपको पीडीएफ के फॉर्म में आपको शेयर की जाती है।
सीट मैट्रिक्स और stray vacancy round, mop round details and all such things. Description में आपको तीन ई बुक्स मिलेंगे और सारे स्टेट्स के, whether they are open state और क्लोज स्टेट और डोमिसाइल नॉन डोमिसाइल स्टेट, उसके आपके आपको डिटेल्स मिलेंगे। पिछले साल का सीट मैट्रिक्स, गवर्नमेंट कोटा का फीस स्ट्रक्चर, प्राइवेट कोटा का fees structure in private colleges और गवर्नमेंट कॉलेजेस का कट ऑफ क्या रहा, PRIVATE में गवर्नमेंट सीट का और प्राइवेट सीट का क्या कट ऑफ रहा, सारे स्टेट के लिए। इससे आपको पता चलेगा कि किस तरह से Counselling बढ़े, किस क्या चीज़ मिलने की उम्मीद है। Deemed UNIVERSITY की, ऑल India कोटा की, सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़, इसकी सेंट्रल पूल कोटा की एक सेपरेट E-BOOK दी गई है और आयुष कोर्सेज की अलग अलग बुक है, इसको आप परचेज कर सकते हैं। आते हैं step by step counselling procedure क्या होता है। फर्स्ट स्टेप जो होता है, नोटिफिकेशन आपको आता है शेड्यूल के लिए। तो जैसे ये नोटिफिकेशन अलग-अलग आते रहेगा, आपको ऑल India कोटा की अलग आएगी, जो MCC कंडक्ट कराती है उसके लिए ऑल India कोटा 15%, और जो सीटें होती है उसके लिए कौन से नोटिफिकेशन अलग आई, स्टेट की अलग आएगी। और ऐसा कुछ नहीं होता है कि एक Counselling शुरू होने के बाद ही दूसरा का कॉलेज, दूसरे स्टेट का Counselling शुरू होता है, स्टेट की Counselling पैरेलल चलती है। तो ये बहुत ही क्रिटिकल हो जाता है कि अगर मल्टीपल स्टेट के लिए रजिस्ट्रेशन आपने किया है, प्राइवेट कॉलेज के लिए जा रहे हैं, तो उसको कैसे ऐसे बैलेंस आउट करना है, कहाँ पे आपकी ज़्यादा उम्मीद है, कहाँ पे आपको सबसे बेहतर कॉलेज मिलने वाले हैं, और उस अनुसार से Counselling कैसा किया जाए ताकि आपको सबसे बेहतर में चांस बने। ऐसा नहीं कि जो मीडियोकर लेवल का कॉलेज मिल गया और आप डिफेंसिव मोड में जा कर के उस कॉलेज में एडमिशन ले लें और उससे बेहतर जब कॉलेज सीट मिलती है तो आपके पास ऑप्शन नहीं रहे उसमें जाकर एडमिशन लेने की, क्योंकि आपके पास उस कॉलेज को जो आप पहले एडमिशन ले चुके हैं उस छोड़ने की फ्रीडम नहीं रहेगी। तो ये सारे प्रोसेस बहुत ही क्रिटिकल और इम्पोर्टेंट होते हैं, इसीलिए paid Counselling की ज़रूरत पड़ती है अगर आपके पास उतनी इन्फॉर्मेशन नहीं है तो। रजिस्ट्रेशन प्रोसेस होता है, जैसे पौंडीचेरी की रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो चुकी है तो आप रजिस्ट्रेशन करेंगे, जैसे ही अपडेट आते रहेंगे उसका रजिस्ट्रेशन प्रोसेस का एक शेड्यूल मिल जाएगा। उसके बाद रजिस्ट्रेशन के बाद चॉइस फिलिंग होती है और मेरिट लिस्ट चॉइस फिलिंग के पहले पब्लिश होती है। कहीं-कहीं चॉइस फिलिंग हो जाएगी और उसके बाद आगे का प्रोसेस अगर होल्ड पे है तो मेरिट लिस्ट बाद में पब्लिश हो सकती है। चॉइस फिलिंग के बाद चॉइस लॉकिंग जो है वो ऑप्शनल रहता है कहीं पे और कहीं पे मैंडेटरी रहता है। जैसे उत्तर प्रदेश के केस में वो मैंडेटरी रहता है, अगर आपने चॉइस लॉकिंग नहीं किया है तो आपके सारे चॉइसेज नल एंड वॉइड हो जाएँगे। It means उसको निगलीफाई कर दिया जाएगा और आपको कोई भी कॉलेज अलॉट नहीं होगा। उसके बाद अलॉटमेंट प्रोसेस होता है, सॉफ्टवेयर का एक एल्गोरिथम होता है, मैकेनिज्म होता है जिसके थ्रू अलॉटमेंट प्रोसेस होती है और आपको अलॉटमेंट लेटर मिलता है जिसको आपको डाउनलोड करना होता है पोर्टल से।
कभी भी अलॉटमेंट लेटर आपको मेल पे नहीं आती है, कोई ऐसा रूल्स नहीं है कि आपको डायरेक्ट कॉलेज अलॉटमेंट लेटर भेजती है। अलॉटमेंट लेटर हमेशा Counselling अथॉरिटी भेजती है, वो स्टेट का Counselling हो या ऑल India लेवल का Counselling हो, हमेशा पोर्टल पे आता है। फिर उसके बाद ज्वाइनिंग फॉर्मेलिटी जिसमें ट्यूशन फ़ी पे करना होता है ऑनलाइन और उस पर जा कर के आपको रिपोर्ट करना होता है, सारे डॉक्यूमेंट्स आपके पास उसमें रेडी होने चाहिए ओरिजिनल में। तो आपको ये भी देखना है, मैं डॉक्यूमेंट्स पे एक वीडियो बनाऊंगा क्या क्या डॉक्यूमेंट्स की ज़रूरत पड़ती है जो आपको पहले से रेडी रखना चाहिए। अगर राउंड वन में सीट नहीं मिला तो फिर राउंड टू के लिए जा सकते हैं। अब आते हैं कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स के बारे में कि एमसीसी की जो राउंड होती है वन, वो फ्री एग्जिट होती है। अगर आपको सीट मिल भी जाती है और आपको ऐसा लग रहा है कि स्टेट से बेहतर कॉलेज मिलने की उम्मीद है गवर्नमेंट की या कोई अलग अलग कोर्सेज की, तो आप उस सीट को लीव कर सकते हैं विदाउट एनी पेनाल्टी। कुछ स्टेट्स ऐसे हैं जहाँ पे फ्री एग्जिट का ऑप्शन नहीं रहता है और जैसे आपको सीट मिलती है आपको सीट लेनी पड़ती है, जैसे उत्तर प्रदेश में। कुछ ऐसे स्टेट हैं जहाँ पे सिक्योरिटी डिपॉजिट रहती है, तो आपको ये भी प्लान करना होगा कि सिक्योरिटी डिपॉजिट के लिए कितना अमाउंट अलग से रखना है जो कि आपको रिटर्न होगा आफ्टर फाइव सिक्स मंथ। तो उस अमाउंट को अलग से रेडी करके रखना है। उसको ट्यूशन फ़ी में जो प्लानिंग आपने किया है बजट का, फर्स्ट ईयर में जो पेमेंट करना, उससे उसमें इंक्लूड नहीं कर सकते, वो जल्दी से आपको रिफ़ंड नहीं होता है। ऑनलाइन राउंड होते हैं, पहले दो राउंड, पहले तीन राउंड ऑनलाइन होते हैं, कहीं पे दो राउंड ऑनलाइन होता है, कहीं पे तीनों राउंड ऑनलाइन होता है। फिर ऑफलाइन राउंड होते हैं और स्टे वैकेंसी राउंड होते हैं। चार तरह के राउंड होते हैं जो आगे डिस्कस करेंगे। बात करते हैं किस तरह का स्कोप अवेलेबल है एडमिशन के लिए। अगर आप गवर्नमेंट कॉलेज के लिए बात जाते हैं तो गवर्नमेंट कॉलेज में एडमिशन लेने का दो ही तरीका है। एक है ऑल India कोटा 15%, जहाँ पे आप अपने स्टेट से दूसरे स्टेट, अपने स्टेट के अलावे दूसरे स्टेट के कॉलेजेस में भी एडमिशन ले सकते हैं गवर्नमेंट कॉलेजेस में। दूसरा तरीका है आप अपने डोमिसाइल स्टेट का Counselling करें, जहाँ से आपका ट्वेल्थ पास हुए हैं वहाँ का आप Counselling करें, स्टेट गवर्नमेंट कॉलेज, वहाँ से आप 85% सीट्स के लिए पार्टिसिपेट करेंगे। सेंट्रल इंस्टीट्यूट्स होती है जिसका Counselling एमसीसी कराता है और एमसीसी Counselling के थ्रू आप सेंट्रल इंस्टीट्यूट में एडमिशन ले सकते हैं, जैसे Aligarh Muslim university, B H U, D U and Indraprastha university और these universities. अब आते हैं, बात करते हैं private M B B S colleges के लिए। Private M B B S college में एडमिशन लेने का आ, भी दो तरीके हैं, तीन ऑप्शंस बनते हैं बेसिकली आपको। एक तो जहाँ से आपने ट्वेल्थ कंप्लीट किया है और उस स्टेट में अगर प्राइवेट कॉलेज, उस स्टेट के प्राइवेट कॉलेज में अगर गवर्नमेंट कोटा है, जैसे महाराष्ट्र, वहाँ के प्राइवेट कॉलेज में आपको गवर्नमेंट कोटा का सीट मिलता है। राजस्थान के प्राइवेट कॉलेज में गवर्नमेंट कोटा है, उत्तर प्रदेश के प्राइवेट कॉलेज में और बिहार के प्राइवेट कॉलेज में गवर्नमेंट कोटा नहीं है। कर्नाटका में है, हिमाचल प्रदेश, पौंडीचेरी, बहुत सारे स्टेट्स में है, लेकिन कुछ स्टेट में आपको एक ही तरह की फ़ी है, दूसरे गवर्नमेंट सीट नहीं है। तो गवर्नमेंट सीट और उसे private government seat in private college बोलते हैं, कुछ लोग उसे सेमी गवर्नमेंट बोलते हैं, दोनों का एक ही मतलब है। और सेमी गवर्नमेंट किन को मिलता है, जहाँ से आपने ट्वेल्थ पास किया है वहीं के उस स्टेट के कॉलेजेज में जो गवर्नमेंट सीट है उसके लिए आप एलिजिबल हैं। किसी दूसरे स्टेट के, किसी दूसरे ओपन स्टेट के कॉलेजेस के गवर्नमेंट सीट के लिए आप एलिजिबिलिटी नहीं रखते हैं। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पर क्लियर कर देना चाहूँगा, if you belong to Uttar Pradesh और आप चाहते हैं कि कर्नाटका में जा कर के वहाँ के गवर्नमेंट कॉलेज में जिसका फ़ी कम हो तो वहाँ एडमिशन ले लें, ये पॉसिबल नहीं है। अगर आप कर्नाटका से बिलोंग करते हैं तभी वहाँ के गवर्नमेंट सीट में एडमिशन ले सकते हैं या वहाँ के गवर्नमेंट कॉलेजेस के लिए जा सकते हैं। तो आप प्राइवेट कॉलेज अपने डोमिसाइल स्टेट जहाँ से ट्वेल्थ है वहाँ में पार्टिसिपेट करेंगे। फिर जो जितने भी ओपन स्टेट हैं, जहाँ पे मैं जैसे मैंने कुछ एग्जांपल दिया, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, उत्तर प्रदेश, केरला, केरला के लिए प्री रजिस्ट्रेशन करना होता है, अगर आपने नहीं किया तो पार्टिसिपेट नहीं कर पाएंगे। हिमाचल प्रदेश, बिहार, उत्तराखंड, राजस्थान, तमिलनाडु, पौंडीचेरी, ये सारे जो हैं आपके ओपन स्टेट हैं जहाँ पे आपकी डोमिसाइल अगर नहीं भी है, ट्वेल्थ पास नहीं किया है, वहाँ के रहने वाले नहीं, फिर भी आप वहाँ के प्राइवेट कॉलेज में एडमिशन ले सकते हैं। और ओपन स्टेट की काउंसलिंग बहुत ही इंपॉर्टेंट होती है क्योंकि Deemed में जाने पे आपका बजट हाई हो जाता है। मैं उसका Deemed का एक अलग वीडियो बनाऊंगा जिसमें फ़ी स्ट्रक्चर और कट ऑफ की बात करेंगे और कैसे Deemed से जाने से बेहतर आपको ओपन स्टेट में जाने की जाने चाहिए, कैसे दोनों में डिफरेंस है, किस तरह का फ़ी पैकेज में डिफरेंस आता है, वो उसका सेपरेट डिस्कशन करेंगे। Deemed UNIVERSITY के लिए आपको एमसीसी के थ्रू काउंसलिंग करनी होगी। तो तीन तरह के ऑप्शन होंगे, एक आपका डोमिसाइल स्टेट, दूसरा all open states, third option is deemed university. अब बात करते हैं एमबीबीएस के अलावा जो कोर्सेज हैं, तो आप आयुष कोर्सेज के लिए जा सकते हैं जिसका काउंसलिंग एमसीसी के थ्रू होता है और ये सेपरेट होता है। तो बीएमएस है, बीएचएमएस, बीएनवाईएस, यूनानी का कोर्स है, इसके लिए जा सकते हैं। बीडीएस कोर्सेज के लिए जा सकते हैं जो जिसकी काउंसलिंग एमसीसी और आपकी स्टेट लेवल अथॉरिटी कराएगी। तो ये सारे आपके स्कोप हैं। मैं इसमें ये नहीं डिस्कस करने जा रहा हूँ कितने स्कोर पे प्राइवेट मिलेगा, कितने स्कोर पे गवर्नमेंट मिलेगा। Whole and sole counselling process कैसे होती है इसका आइडिया आपको मिल जाए, इसलिए वीडियो बनाया जा रहा है। अब आते हैं एक flow chart लेते हैं। दो तरह के flow chart हैं। पहला flow chart में सेंट्रल लेवल काउंसलिंग की डिस्कशन होगी, किस तरह के इंस्टीट्यूट रहते हैं, काउंसलिंग अथॉरिटी क्या है और कितने तरह के राउंड होते हैं। तो पहली बात कर लेते हैं किस तरह के कॉलेजेज आते हैं। सेंट्रल लेवल काउंसलिंग होती है, उसमें ऑल इंडिया के 15% ऑल इंडिया कोटा के गवर्नमेंट कॉलेजेज रहते हैं, जिसमें सारे स्टेट के 15% सीट्स को कलेक्ट करके एक जगह जमा किया जाता है और उन सीट्स के में एडमिशन के लिए यहाँ पे काउंसलिंग कराई जाती है। सेकेंड है सेंट्रल यूनिवर्सिटी, जिसमें B H U, A M U, D U, F M C, A ये, ये सारे ऑप्शंस आते हैं। थर्ड है Deemed UNIVERSITIES के 100% सीट, ऑल इंडिया के 15% और Deemed UNIVERSITIES के 100% सीट्स इसमें आते हैं। ये सारे कॉलेजेज हो गए। अब बात करते हैं अथॉरिटी कौन होती है, एमसीसी। एमसीसी के वेबसाइट पे जाकर के ही सारा आपको रजिस्ट्रेशन से लेकर के अलॉटमेंट लेटर वहीं तक वहीं पे मिलता है, वहीं पे चॉइस फिलिंग आपको करनी होती है। Counselling राउंड्स कितने होते हैं? First round, second round, third round, fourth round. First second round में ही आपको गवर्नमेंट सीट मिल सकती है 15%। सेकेंड राउंड के बाद जितनी सीटें बची रह जाती है उन सीटों को आपको ट्रांसफ़र कर दिया जाता है, सेंड बैक किया कर दिया जाता है स्टेट को, और वो सीटें स्टेट में जा कर के ऐड हो जाती है और स्टेट Counselling अथॉरिटी उन सीटों पे अलॉटमेंट देती है। सेकेंड थर्ड राउंड में कौन-कौन सी सीटें अवेलेबल होगी? थर्ड राउंड में आपको Deemed UNIVERSITY या सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़, इन दोनों यूनिवर्सिटीज़ की सीटें रहेगी। उसमें भी आपको सेंट्रल यूनिवर्सिटी का मॉपअप भी होता है, थर्ड राउंड को मॉपअप भी बोलते हैं। उसके बाद जो सीटें बची रह जाती है उसको स्ट्रे वैकेंसी बोलते हैं। स्ट्रे वैकेंसी पे भी मैं एक सेपरेट वीडियो बनाऊंगा कि वो एक डिटेल टॉपिक है, उसमें भी अपॉर्चुनिटी रहती हैं, बहुत सारे रिस्क कवर होते हैं, कम मार्क्स पे सीट मिलने की उम्मीद रहती है, लक फैक्टर होता है, कैसे जा कर के Counselling करना चाहिए। अब बात करते हैं स्टेट लेवल Counselling की। State level Counselling open state है या डोमिसाइल स्टेट है। जैसे महाराष्ट्र की बात करें वो क्लोज स्टेट है, गुजरात क्लोज स्टेट है, लेकिन वहाँ भी Counselling जो होती है उसे भी स्टेट लेवल Counselling बोलते हैं। या जो ओपन स्टेट जैसे राजस्थान, बिहार, उत्तर प्रदेश, इसे open, open level Counselling, state level Counselling बोलेंगे, लेकिन ये ओपन स्टेट्स हैं। इसमें कॉलेजेज कौन से रहते हैं, जो रिमेनिंग 85% सीट्स रही गवर्नमेंट गवर्नमेंट कॉलेजेज की वो, और total 100% seats in private colleges in particular state. State के जो private Colleges हैं उसका Counselling स्टेट अथॉरिटी करती है, उसका Counselling ऑल इंडिया या एमसीसी नहीं करती है। एमसीसी में जो private Colleges के ऑप्शंस होते हैं वो ओनली Deemed UNIVERSITIES होती है और कोई नहीं। Counselling अथॉरिटी कौन होगी? ये हर एक स्टेट की अलग अलग Counselling अथॉरिटी होती है। फॉर एग्जांपल आपकी कर्नाटका की के ई ए, उत्तर प्रदेश की U P D J M E, Bihar का बी सी सी बोर्ड, इस तरह से सबकी अलग-अलग Counselling अथॉरिटी होती है और सबका अलग रूल्स रेगुलेशन होता है। ऐसा नहीं कि सभी के एक ही रूल्स होते हैं, आप कंफ्यूज हो जाएंगे और कोई मिस्टेक कर बैठेंगे। इसलिए पूरी जानकारी बहुत बहुत ज़रूरी है। अगर आपके पास जानकारी नहीं होती पूरी तो आप हमारी Counselling गाइडेंस ले सकते हैं। कितने तरह के स्टेट हैं? दो तरह के स्टेट होते हैं, एक ओपन और एक दूसरा क्लोज स्टेट। ओपन को नॉन डोमिसाइल भी बोलते हैं और क्लोज स्टेट को डोमिसाइल भी बोलते हैं। राउंड्स कितने होते हैं? इसमें चार तरह के राउंड होते हैं और हर एक राउंड में आपके गवर्नमेंट कॉलेजेस मिलने की उम्मीद रहती है। फर्स्ट राउंड में, सेकेंड राउंड में, थर्ड राउंड में भी गवर्नमेंट कॉलेज मिल सकती है और जो सीटें बची रह जाती है उसका Counselling के लिए आपको स्ट्रे वैकेंसी राउंड होता है जो कि इंस्टीट्यूशनल लेवल पर होती है, उसको इंस्टीट्यूशनल राउंड भी बोलते हैं। और जो private Colleges हैं उसमें जितने तरह की सीटें हैं, एक तो गवर्नमेंट कोटा की सीट हो सकती है, दूसरी होती है मैनेजमेंट कोटा की और तीसरी एनआरआई कोटा की। ये गवर्नमेंट कॉलेज में भी एनआरआई कोटा की सीट होती है, सभी जगह नहीं होती है, हो लेकिन होती है, तो वो भी एक ऑप्शन में आप रख सकते हैं। उसके लिए आपको एनआर स्पॉन्सर्स की ज़रूरत पड़ती है, उसका एक मैं सेपरेट वीडियो बनाऊंगा। देखिए, एक वीडियो में कवर करना किसी चीज़ को बड़ा मुश्किल चीज़ है, इसलिए चैनल को फॉलो करना होता है ताकि आपको सीक्वेंस में इंफॉर्मेशन मिले और दो जितने भी वीडियो हो उसको इन्फॉर्मेशन को आप कनेक्ट कर पाएँ। एक एक फ़्लो होता है ताकि आपको अपडेट भी मिले और उस अपडेट के अनुसार आपको जानकारी भी मिले, तब आप जाकर के काउंसलिंग कर पाएंगे। इस वीडियो के थ्रू इतना जानकारी जो आपको मिल जाएगा चैनल के थ्रू कि आप काउंसलिंग कर पाएंगे। अगर लेकिन फिर भी अगर इन्फॉर्मेशन कम पड़ रही है या कन्फ्यूजन है तो आप paid counselling ले सकते हैं। तो इस तरह मैंने आपको एक्सप्लेन किया और एक प्रयास था कि आप समझ जाएं कि काउंसलिंग कैसे होती है, क्या-क्या इंपॉर्टेंट उसमें स्टेप्स रहते हैं, किस तरह से फ़्लो होता है। ये जो ये, ये फ्लो जो है बहुत इंपॉर्टेंट है। नोटिफिकेशन, देन रजिस्ट्रेशन, फिर मेरिट लिस्ट आएगा। मेरिट लिस्ट में आपको पता रहेगा कितने कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन किए और कितने सीट हैं, तो उसके अनुसार आपको क्या मिल सकता है। फिर चॉइस फिलिंग होती है, चॉइस लॉकिंग होती है, अलॉटमेंट होता है, अलॉटमेंट लेटर आता है, फिर ज्वाइनिंग फॉर्मेलिटी के लिए टाइम दिया जाता है। टाइम कितना दिया जाता है, जब अलॉटमेंट लेटर आती है उससे मैक्सिमम वन वीक का टाइम रहता है, उसमें आपको ट्यूशन फ़ी पेमेंट करना आता है। अगर आप लोन के लिए जा रहे हैं तो ये बात करने करके पहले से रखनी होगी आपको। अगर फर्स्ट ईयर का पेमेंट आपको लोन से करना है तो बैंक से आपको बात करके रखनी होगी कि अगर अलॉटमेंट लेटर आ जाता है तो उनको आप अलॉटमेंट लेटर दिखाएंगे और फीस स्ट्रक्चर देंगे कॉलेज का, वो विद इन टू थ्री डेज में वो कॉलेज को पेमेंट कर सकें, ऐसा आप उनको उनसे कमिटमेंट लेना होगा। अगर आपको सीट नहीं मिलती है या मिलती है, दोनों केस में आप राउंड टू के बारे में जा सकते हैं। एक बार मैं डिस्कस करूंगा सेपरेट वीडियो में कि flow chart क्या रहता है, किस केस में आप फर्स्ट राउंड में सीट लेंगे, किस केस में आप फर्स्ट राउंड में सीट छोड़ भी सकते हैं, फिर सेकंड राउंड में क्या ऑप्शंस आपके पास अवेलेबल रहते हैं, थर्ड राउंड में ऑप्शंस क्या अवेलेबल रहते हैं, इस तरह से, ताकि आप लास्ट में जाकर लास्ट राउंड तक जाकर के कैसे सीट को अपग्रेड कर सकते हैं, या आपका जो स्कोर बाउंड्री लाइन पे है तो कैसे बेस्ट बेस्ट करके आप वहाँ पे सीट, गवर्नमेंट सीट ले सकते हैं। तो इसी के साथ मैं वीडियो को कंक्लूड करता हूँ और मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में। Until then good bye and don't don't forget to subscribe the channel and hit the like button of the video. Thanks for watching.